Hi what's up everyone, मैं हूं रिमतन, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करूंगी supernatural सीरीज का episode 13 and 14। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this series. हम देखते हैं कि डीन को उसकी एक दोस्त का फोन आता है और अब डीन अपने उस दोस्त से मिलने जाता है, क्योंकि डीन जानता है कि वो दोस्त ऐसे ही फोन नहीं करेगी अगर कुछ इम्पोर्टेंट ना हो तो। और यहाँ हमें पता चलता है कि डीन की वो दोस्त दरअसल उसकी एक्स गर्लफ्रेंड है जिसका नाम है केसी। केसी ने डीन के साथ रिलेशनशिप एंड कर दिया था जब डीन ने उसे सच बताया था कि वो और उसके डैड हंटिंग करते हैं, यानी कि घोस्ट हंटिंग। लेकिन डीन केसी से अभी भी प्यार करता है। अब डीन और सैम केसी से मिलते हैं, जहां हमें पता चलता है कि पिछली रात केसी के पिता की कार को एक बड़ी सी ब्लैक ट्रक ने टक्कर मारी थी, जिसके बाद उनकी मौत हो गई। और उससे पहले केसी के पिता के दोस्त यानी क्लिंटन की भी मौत इसी तरह हुई थी। केसी के डैड और उसके डैड का फ्रेंड यानी कि क्लिंटन दोनों की ही एक साथ कार की डीलरशिप थी और वो दोनों ही अफ्रीकन अमेरिकन थे यानी कि ब्लैक्स, और वो दोनों उसी रोड पे मारे गए थे। यहाँ हम केसी की माँ को देखते हैं जो कि डरी हुई होती हैं क्योंकि उन्हें एक ब्लैक ट्रक दिखता है जो कि उनके पति की कार का पीछा कर रहा था, लेकिन वो ड्राइवर का चेहरा नहीं देख पाई। और केसी भी डीन और सैम को यही बताती है कि मरने से पहले उसके पिता ने कहा था कि उनकी कार का पीछा एक ब्लैक ट्रक कर रही है। अब ये तीनों क्राइम सीन पे जाते हैं जहां हम वहां के मेयर टॉड को देखते हैं जो कहते हैं कि ये सिर्फ एक एक्सीडेंट है और उन्हें कोई भी प्रूफ नहीं मिला। यहाँ केसी को लगता है कि टॉड रेसिस्ट है, इसीलिए वो उसके डैड का केस बंद करना चाहता है। अब डीन और सैम इंश्योरेंस कंपनी के एम्प्लॉय बनके केसी के डैड के दोस्तों से पूछताछ करने के लिए जाते हैं, जब उन्हें पता लगता है कि सिक्सटीज में उस ब्लैक ट्रक को देखा गया था जब मौतें होना शुरू हो गई थी और मरने वाले सारे ही लोग ब्लैक मैन थे, जिसके बाद वो ट्रक गायब हो गई। यहाँ हमें डीन और सैम से पता लगता है कि ये एक फैंटम ट्रक है, यानी कि वो ट्रक एक भूत है। यहाँ हम जान पाते हैं कि वहाँ का न्यूज़पेपर डोरेंस ओन करते हैं और जिमी उनके स्टाफ में पहले ब्लैक मैन थे और अब उनकी भी मौत हो जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि मेयर टॉड को भी वही ब्लैक ट्रक मार के चला जाता है, लेकिन आखिर मेयर तो वाइट थे तो उस ट्रक ने इन्हें क्यों मारा, यह हमें आगे पता लगेगा। तो मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। Now back to the story. अब डीन और सैम को ढूंढने पे पता लगता है कि मेयर और उसकी वाइफ ने एक अबैंडन्ड प्रॉपर्टी खरीदी थी जो कि डोरेंस की थी, जो डेढ़ सौ साल पहले की थी। या सैम को एक डेट मिलती है जो कि थी सन 63 अप्रैल। और अब डीन को पता लगता है कि साइरस डोरेन नाम का एक आदमी था जो यह 63 के अप्रैल में गायब हो गया था। उस केस को इन्वेस्टिगेट किया गया लेकिन वो सॉल्व नहीं हुआ। यहाँ हमें यह भी पता लगता है कि मेयर टॉड ने डोरेन के घर पे बुलडोजर चलवा के घर तोड़ दिया था, जिसके अगले ही दिन पहली मौत हो गई थी।
अब ये तीनों ये पाते हैं कि सारे ही आदमी डोरेन परिवार से जुड़े हुए थे, जो शहर की एक अमीर वाइट फैमिली थी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि वही ब्लैक ट्रक केसी के घर के सामने खड़ा था और वो केसी को डराता है और डर के मारे केसी डीन को कॉल करती है, जिसके बाद डीन और सैम केसी के घर आते हैं और सैम केसी की माँ से पूछता है कि अगर वो कुछ जानती हैं तो वो उन्हें बता दें। और अब पूछने पे केसी की माँ सारा सच बताती हैं कि जब वो यंग थी तो वो साइरस डोरेन नाम के एक लड़के को डेट कर रही थी, लेकिन उन्होंने साइरस को केसी के डैड के लिए छोड़ दिया था। जब साइरस को ये पता चला तो गुस्से में आके साइरस ने उस चर्च को जला दिया जिसमें केसी के पेरेंट्स की शादी होने वाली थी और उस चर्च के अंदर कुछ बच्चे थे जो गाने की प्रैक्टिस कर रहे थे और वो सभी उस चर्च के अंदर जल के मर गए थे। जिसके बाद साइरस केसी के डैड के पास गया और उनको पीट पीट के मारने की कोशिश की, लेकिन केसी के डैड ने साइरस पे काबू पा लिया, जिसके बाद उन्होंने साइरस को पीट पीट के मार दिया। साइरस को मारने के बाद केसी के डैड ने अपने दोस्तों को बुलाया और इन सभी दोस्तों ने मिलके साइरस की बॉडी को उसके ट्रक में रखा और उसकी लैंड तक ले जाके धक्का दे दिया। और केसी के डैड के दोस्त वही लोग थे जो अभी तक मर गए थे, यानी कि क्लिंटन, सोलेमन और जिमी। और तब से उन्होंने ये सीक्रेट अपने पास ही रखा और अब ये सब मर चुके हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि टॉड तो ब्लैक नहीं था तो उस ट्रक ने टॉड को क्यों मारा? तो वो इसलिए क्योंकि टॉड जान गया था कि केसी के डैड ने साइरस को मार दिया है, लेकिन फिर भी उसने इस केस को बंद कर दिया क्योंकि वो जानता था कि साइरस ने चर्च में आग लगा दी थी और बच्चों को मार दिया था। अब डीन और सैम साइरस की डेड बॉडी को उस ट्रक से निकालते हैं और उसे जला देते हैं, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होता। वो ट्रक उनके सामने ही खड़ा था, यानी साइरस का घोस्ट अभी भी वही है। अब डीन कार चला के उस ट्रक को दूर ले जाता है और सैम को साइरस के ट्रक को जलाने के लिए कहता है, लेकिन आखिर इतने बड़े ट्रक को सैम कैसे जलाएगा? इसीलिए सैम दूसरा रास्ता ढूंढता है और उसे वो रास्ता मिल जाता है। अब सैम डीन को कॉल करके बताता है, जहां सैम डीन को गाइड कर रहा था कि उसे किस रास्ते जाना है, और एक मोड़ पे मुड़ने के बाद सैम डीन से कहता है कि कुछ दूर जाके वो गाड़ी रोक दे और सैम की बताई हुई जगह पे डीन कार जाके रोक देता है। सैम डीन के थ्रू उस ट्रक को एक पुराने चर्च की जमीन पे ले जाता है और हम देखते हैं कि वो ट्रक डीन की तरफ बढ़ता है और हवा में गायब हो जाता है। दोस्तों, दरअसल ये वही चर्च की जमीन थी जिसे साइरस ने जला दिया था और उसके अंदर रह गए बच्चों को मार डाला था। दरअसल पवित्र जमीन पे स्पिरिट क्रॉस ओवर कर जाती हैं या खत्म हो जाती हैं, इसीलिए सैम ने इस जगह को चुना था। जाने से पहले डीन केसी के साथ रिश्ते को नए तरीके से शुरू करने के लिए कहता है, लेकिन केसी कहती है कि उसे नहीं लगता कि वो और डीन फ्यूचर में साथ रह सकते हैं और केसी मना कर देती है, जिसके बाद डीन और सैम अपने रास्ते चले जाते हैं। इसके बाद हम मोटेल का सीन देखते हैं जहाँ सैम को एक बुरा सपना आता है जिसमें वो देखता है कि एक आदमी अपने कार में ही बंद हो गया है और पॉइजनस कार्बन मोनोऑक्साइड से मर गया है। ये देखने के बाद सैम नींद से उठता है और वो अपना ये विजन डीन को बताता है और वो डीन से कहता है कि उन्हें ये रोकना होगा। विंचेस्टर ब्रदर्स यानी डीन और सैम को इस विजन को सच होने से रोकना होगा, कार की लाइसेंस प्लेट का यूज करते हुए, जिसे सैम ने अपने सपने में देखा था।
जिससे इन्हें पता लगता है कि उस कार का ओनर मिशिगन में रहता है। और जैसे ही ये लोग वहाँ पहुँचते हैं तो पैरामेडिक्स उस मरे हुए आदमी के शरीर को गैराज से निकाल के ले जा रही होती है और मरने वाले आदमी का नाम है जिम मिलर। डीन और सैम को पता लगता है कि पुलिस मानती है कि जिम मिलर ने खुद को मार डाला, लेकिन सैम को लगता है कि इसके पीछे supernatural जिम्मेदार है। अब अगले दिन ये दोनों प्रीस्ट बनके मिलर फैमिली के घर जाते हैं, जहाँ इन्हें रॉजर मिलर मिलता है जो कि जिम का भाई है, और यहाँ इन्हें जिम की पत्नी एलिस भी मिलती है, जिसके बाद ये दोनों एलिस से बात करते हैं। और अब सैम एलिस के बेटे मैक्स से बात करता है। मैक्स और एलिस बताते हैं कि घर में कोई भी अजीब चीज नहीं होती है, वो एक खुशहाल परिवार की तरह रहते आए हैं। अब डीन वॉशरूम जाने के बहाने ऊपर जाता है और इंफ्रारेड थर्मल स्कैनर से घर की तलाशी लेता है, लेकिन कुछ भी पैरानॉर्मल होने का उसे कोई सबूत नहीं मिलता। मोटेल में आने के बाद ये लोग मिलर के घर और उनके परिवार के बारे में research करते हैं। जब सैम का सर दर्द होना शुरू हो जाता है और उसे विजन आता है कि अब रॉजर मिलर की मौत खिड़की के दरवाजे से गला कटने से होने वाली है। अब डीन और सैम रॉजर के अपार्टमेंट जाते हैं और उसे वार्न करते हैं, लेकिन रॉजर उनकी नहीं सुनता और चला जाता है। डीन और सैम पीछे के रास्ते से रॉजर को बचाने जाते हैं, लेकिन जब तक वो ऊपर जा पाते रॉजर की गला कटने से मौत हो जाती है, जैसा कि सैम ने अपने विजन में देखा था। इन्हें लगता है कि ये इविल मिलर फैमिली से कनेक्टेड है और इसीलिए अब अगला मैक्स होगा। अब ये लोग मैक्स से बात करने जाते हैं। यहाँ ये लोग मैक्स से उसके पुराने घर के बारे में पूछते हैं, जहाँ हम देखते हैं कि मैक्स परेशान हो जाता है जब वो अपने पुराने घर के बारे में बात कर रहा होता है, जिसमें वो और उसका परिवार रहा करता था और उसके पुराने घर के बगल में रॉजर मिलर यानी कि उसके अंकल रहते थे। अब सैम और डीन मैक्स के पुराने घर जाते हैं और एक पड़ोसी से पूछते हैं जो कि मिलर्स को जानता था। वो पड़ोसी बताता है कि मैक्स को उसके पिता और उसके अंकल मारा पीटा करते थे, जिसकी वजह से वो गंभीर रूप से घायल हो जाता था। और यहाँ हमें पता चलता है कि एलिस दरअसल मैक्स की सौतेली माँ है और वो मैक्स को पिटते हुए देखती थी, लेकिन इसे रोकने के लिए उन्होंने कभी कुछ नहीं किया। अचानक सैम का सर फिर से दर्द होना शुरू हो जाता है और उसे एक विजन आता है और इस बार ये विजन मैक्स का था, जहां मैक्स एक चाकू से अपनी मॉम पे गुस्सा कर रहा था और उसी चाकू से वो उनकी आंख पे वार कर देता है। और यहाँ एक ट्विस्ट आता है जब सैम से हमें पता चलता है कि मैक्स के पास टेलीकिनेसिस की एबिलिटी है और इस एबिलिटी के कारण शायद मैक्स और सैम जुड़े हुए हैं, क्योंकि इन दोनों के पास स्पेशल एबिलिटी है। अभी दोनों मैक्स के घर जाते हैं, जहां ये मैक्स और एलिस को किचन में पाते हैं और वहां वैसा ही हो रहा था जैसा कि सैम ने अपने विजन में देखा था। मैक्स एलिस पे गुस्सा हो रहा था कि इतने साल एलिस ने मैक्स को मार खाता हुआ देखा, लेकिन उसने उसे बचाने के लिए कुछ भी नहीं किया। मैक्स एलिस पे वार करने वाला होता है, तभी सैम उसे रोकता है और डीन और सैम कहते हैं कि वो उससे अकेले में कुछ बात करना चाहते हैं। तभी मैक्स देखता है कि डीन के पास गन है और वो उसे पकड़ने के लिए अपनी एबिलिटी का यूज करता है। मैक्स एलिस पे अटैक करता है, जिसकी वजह से एलिस को चोट आ जाती है। तब सैम मैक्स से कहता है कि वो उससे सिर्फ पाँच मिनट बात करने वाला है और इसके बाद अगर मैक्स को सैम गलत लगे तो वो वहाँ से चले जाएंगे।
अब डीन एलिस को लेके ऊपर चला जाता है और मैक्स और सैम बैठ के बात करते हैं। सैम मैक्स से कहता है कि वो अपनी मॉम को चोट ना पहुंचाए, लेकिन मैक्स गुस्से में था। वो सैम को बताता है कि जब वो बच्चा था तब से उसके पिता उसे मारते आ रहे हैं और मैक्स के पिता अपनी वाइफ की मौत का जिम्मेदार मैक्स को ही मानते थे, जिसकी वजह से वो मैक्स से कभी अच्छे से पेश नहीं आए। और यहाँ एक ट्विस्ट आता है जब मैक्स बताता है कि उसकी माँ भी नर्सरी में आग लगने की वजह से मर गई थी और वो ऊपर सीलिंग पे चिपकी हुई थी, ठीक उसी तरह जैसे सैम की माँ मरी थी। और ये सब तब हुआ था जब मैक्स छह महीने का था। यहाँ हमें पता लगता है कि मैक्स के पास छह महीने पहले ही ये एबिलिटी आई है। सैम मैक्स से कहता है कि उसकी माँ भी इसी तरह मरी थी और वो दोनों मिलकर इसका पता लगा सकते हैं कि आखिर उनकी मॉम को किसने मारा। लेकिन मैक्स कुछ भी सुनना नहीं चाहता था। वो सैम को एक अलमारी में बंद कर देता है और ऊपर चला जाता है। अलमारी के अंदर सैम को एक विजन आता है जहां सैम देखता है कि मैक्स एलिस को मारने वाला है, लेकिन डीन बीच में आ जाता है, जिसकी वजह से मैक्स डीन पे गोली चला देगा और उसकी मौत हो जाएगी। और तब सैम जोर से चिल्लाता है, जिसकी वजह से अलमारी का दरवाजा खुल जाता है, यानी सैम के पास भी टेलीकिनेसिस की एबिलिटी है। अब सैम डीन को बचाने के लिए ऊपर जाता है। ऊपर जाके वो मैक्स को रोकने की कोशिश करता है और डीन और सैम मैक्स को समझाते हैं। और तभी हम देखते हैं कि मैक्स खुद को ही गोली मार देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। जिसके बाद वहाँ पुलिस आती है और एलिस उसे बताती है कि सैम ने उस पर हमला किया था, जिसके बाद मैक्स ने खुद को ही गोली मार दी। और डीन और सैम को फैमिली फ्रेंड्स बताती है। इसके बाद डीन और सैम मोटेल पहुंचते हैं। ये लोग शहर छोड़ने की तैयारी कर रहे होते हैं। तब सैम डीन को बताता है कि उसने अपने दिमाग से अलमारी का दरवाजा खोल दिया था और तभी सैम को अपनी एबिलिटी के बारे में पता चला था। वो डीन से कहता है कि उसके पास भी टेलीकिनेसिस की एबिलिटी है, लेकिन इस एबिलिटी पे अभी सैम का कंट्रोल नहीं है। तब डीन सैम से कहता है कि सैम मैक्स की तरह नहीं बनेगा क्योंकि सैम के पास डीन है जो उसे कुछ नहीं होने देगा। लेकिन डीन को सैम की चिंता है, जिसके बाद ये दोनों अपने रास्ते चले जाते हैं और बस ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है। तो दोस्तों ये थे मेरा video explanation supernatural series के एपिसोड 13 और 14 को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो मेरे चैनल को Like, Share और Subscribe जरूर करिएगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.